So hello guys, what's up, I hope you are doing well. So इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं BSc 1st year zoology के पेपर नंबर वन को। जैसा कि आपको पता होगा कि BSc 1st year के अंदर Zoology के तीन पेपर होते हैं। तो इस वीडियो के अंदर बेसिकली हम जो फर्स्ट पेपर होता है हमारे पास Zoology का, उसके syllabus को डिस्कस करेंगे। मतलब वहाँ से जो क्वेश्चन होते हैं वो कहाँ कहाँ से आते हैं और कितना syllabus है पेपर नंबर फर्स्ट का। तो आपके पास जो है पेपर के अंदर जो है दो सेक्शन दिए होते हैं, तो दोनों सेक्शन को हम डिस्कस करेंगे कि हर सेक्शन में कहाँ कहाँ से जो है क्वेश्चन हमें पूछे जाते हैं और syllabus में क्या क्या है। सेक्शन नंबर जो ए है हमारे पास उसके syllabus में क्या है और सेक्शन नंबर we में जो syllabus है हमारे पास उसके अंदर कौन कौन से टॉपिक हमारे पास इंक्लूड होते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो क्या है हमारे पास इंट्रोडक्शन टू कॉर्डेट्स। मतलब सबसे पहले तो हमने यहाँ पर जो है कॉर्डेटा के बारे में होगा, इंट्रोडक्शन होगी उनकी। दूसरा जनरल कैरेक्टर्स, मतलब उनके जो जनरल कैरेक्टर्स है, और कंपैरिजन विद कॉर्डेट्स, मतलब इनका कंपैरिजन कॉर्डेट के साथ जो है इनका कंपैरिजन है वो है इसमें। अब दूसरा देखिए क्या है नंबर टू में देखिए सेक्शन ए के, तो इसमें है प्रोटोजोआ। यहाँ पर हम प्रोटोजोआ के इस वाले सेक्शन में हम जो है इस वाले पार्ट में हम जो है प्रोटोजो, प्रोटोजोआ के ऊपर जो है क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पर देखिए क्या क्या है हमारे syllabus में। एक तो अमीबा है, आप इनको कैपिटल करते जाइएगा, अमीबा हो गया, यूग्लिना हो गया, जैसे प्लाज्मोडियम हो गया, पैरामीशियम हो गया, विद रिस्पेक्ट टू। अब देखिए इनमें अब हमें, हमें क्या क्या करना है, प्रोटोजोन, प्रोटोजोआ के अंदर जो अमीबा है, यूग्लिना है, प्लाज्मोडियम है और जो पैरामीशियम है, ठीक है, इनके अंदर हमें क्या क्या करना है। इनके अंदर जो है एक तो हमें लोकोमोशन करना है, मतलब इनमें मूवमेंट किस तरह से होती है। दूसरा हमने इनमें न्यूट्रिशन देखना है, किस तरह से इनमें न्यूट्रिशन होता है। उसके बाद हम इनकी रिप्रोडक्शन हमने इसमें देखना है, मतलब यहाँ से आपको क्वेश्चन पढ़ने, क्वेश्चन जो है आएँगे। तो यहाँ पर पांच हमारे पास इंपॉर्टेंट हो गए यहाँ पर सेकंड पार्ट से। यहाँ पर देखिए अमीबा, यूग्लिना, प्लाज्मोडियम, पैरामीशियम, ठीक है, इनका क्या क्या करना है, लोकोमोशन, न्यूट्रिशन एंड रिप्रोडक्शन, है ना। यहाँ पर हमने विशेष फोकस जो है देना है। उसके बाद सेक्शन ए के थर्ड पार्ट में क्या आता है, यहाँ पर देखिए ये, ये तीसरा पार्ट है हमारे पास। यहाँ पर हम देखते हैं इसमें सेक्शन, यहाँ पर से इसमें हम देखते हैं अब नेक्स्ट पार्ट देखिए इसमें क्या है। अब ये तो हो गया हमारा जो प्रोटोजो, ये जो प्रोटोजोआ था उसके अंदर हमने पांच जो है ऑर्गेनिज्म जो है, ये जो पांच हमारे पास ये ऑर्गेनिज्म दिए हुए हैं प्रोटोजोआ के, तो इनको अच्छे से पढ़ना है जो जो यहाँ पर दिया हुआ है। साथ में साथ में देखिए और क्या है इसमें एडिशनल क्या है। अब देखिए पैरासाइटिक प्रोटोजोन, अब यहाँ पर पैरासाइटिक जो प्रोटोजोन है of man with respect to diagnostic characters. अब जो पैरासाइट है ह्यूमन के लिए, ठीक है, वो वाले प्रोटोजोन को भी हम यहाँ पर स्टडी करते हैं इस पार्ट में। तो यहाँ पर देखिए क्या क्या देखना हमने इसमें, mode of infection and disease caused. अब देखिए कौन कौन से प्रोटोजोआ के बारे में हमने यहाँ पर पढ़ना है। यहाँ पर देखिए जियार्डियाना हो गया। अब ये देखिए कैसे है, ये पैरासाइटिक है, मतलब ह्यूमन के लिए पैरासाइटिक है, तो इसलिए इनकी स्टडी भी हमने करनी है। तो इसकी इस वाले पार्ट के अंदर ये ये आ जाते हैं, जियार्डियाना हो गया, एंट अमीबा हो गया, उसके बाद ट्राइपेनोसोमा हो गया, उसके बाद लेशमेनिया हो गया, ठीक है। इनका क्या क्या पढ़ना है हमने, diagnostic characters, mode of infection, मतलब किस तरह से ये इन्फेक्शन करते हैं ये सारे के सारे, ठीक है। डायग्नो-, डायग्नोस्टिक कैरेक्टर मतलब किस तरह से डायग्नोस किया जाता है जा सकता है इनके इन्फेक्शन को, एंड डिजीज कॉज्ड, और इनके द्वारा जो है कौन कौन से डिजीज फैलाए जाते हैं, तो ये, ये हमने इसके अंदर करना है। नेक्स्ट क्या आ जाता है इसमें, तो यहाँ पर देखिए classification of phylum up to classes, ठीक है। जो ये हमारे पास जो फाइलम दिए हुए, classification of phylum up to classes, जो प्रोटोजोआ हमारे पास दिया है, इसकी क्लासिफिकेशन कहाँ तक करनी है हमने, क्लासेस तक करनी है इस फाइलम की क्लासे, वो हमने क्लासिफिकेशन। यहाँ पर नेक्स्ट देखिए ओरिजिन ऑफ मेटाजोआ, ये भी इसके अंदर एक विशेष टॉपिक है, ओरिजिन ऑफ मेटाजोआ, इसको भी हमने ध्यान से जो है देखना है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है इसी के अंदर देखिए classification of phylum up to classes, ये तो हो गया। नंबर थ्री अब आ जाता है इसमें देखिए, अब देखिए तीन पार्ट हो गए हमारे पास। पेपर नंबर वन में हमारे पास जो सेक्शन ए था हमारे पास, उसके अंदर हमारे पास तीन पार्ट है। कौन कौन से पार्ट है, अब पहला देखा हमने, देखो पहला तो हमने देखा ये वाला, मतलब इंट्रोडक्शन वाला ही था इसमें। सेकंड वाला देखा हमने प्रोटोजोआ वाला, प्रोटोजोआ में पांच जो यहाँ पर दिए हुए हैं। उसके बाद जो है इसके डायग्नोस्टिक कैरेक्टर भी हमने बाद में करने हैं, ये जैसे मैंने ये वाला कहा आपको। उसके बाद थर्ड आ जाता है इसमें, सेक्शन नंबर ए में आ जाता है थर्ड, उसके अंदर है पॉरीफेरा हमारे पास, ये वाला जो हमारे पास है पॉरीफेरा, ठीक है। इसके अंदर क्या क्या करना है हमने, यहाँ पर इसको आप कैपिटल कर दो, स्टडी ऑफ साइकॉन, यहाँ पर हम साइकॉन के ऊपर साइकॉन से बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। विद रिस्पेक्ट टू, अब देखिए साइकॉन का क्या क्या करना है, रिप्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट, किस तरह से इसकी रिप्रोडक्शन होती है और किस तरह से इसकी डेवलपमेंट होती है, ठीक है। और क्या करना है इसमें, classification of phylum up to classes, मतलब जो ये पॉरीफेरा है इसकी क्लासिफिकेशन हमने क्लास तक जो है लर्न करनी है। नेक्स्ट देखिए इसमें क्या है, canal system and skeleton in Porifera, जो कैनाल सिस्टम होता है पॉरीफेरा के अंदर वो किस किस तरह से होता है, वहाँ से जो है क्वेश्चन आता है यहाँ पर। नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास सेक्शन नंबर बी, ये हमारे पास आ गया अब section number B. Section number B है हमारे पास नीडेरिया, ठीक है। तो सेक्शन नंबर बी में देखिए क्या क्या आता है हमारे पास, इसको आप कैपिटल कर दो, ओबेलिया को हमने कैपिटल कर देना है। यहाँ पर हम ओबेलिया के बारे में पढ़ेंगे, study of Obelia and Aurelia, ठीक है। ये दो ऑर्गेनिज्म हो गए जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस सेक्शन में। विद रिस्पेक्ट टू, अब देखिए क्या क्या करना है इसमें, स्ट्रक्चर करना है इसमें एंड रिप्रोडक्शन, इन पर विशेष फोकस करना है क्योंकि स्ट्रक्चर और रिप्रोडक्शन यहाँ पर स्पेशली मेंशन किया हुआ है। नेक्स्ट देखिए क्या है, classification of phylum up to class, मतलब जो ये वाली फाइलम है हमारे पास, इसकी क्लासिफिकेशन हमने क्लास लेवल तक करनी है। नेक्स्ट पॉलीमॉर्फिज्म, जो पॉलीमॉर्फिज्म होता है इन स्नीडेरियंस के अंदर, उसको हमने अच्छे तरीके से पढ़ना है, यहाँ से क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट स्लिनोफोरा, तो यहाँ पर देखिए स्लिनोफोरा, इसमें क्या क्या करना है हमने, salient feature of Ctenophora and comparison with cnidarians, ठीक है। तो ये करना है इसमें, इसको भी आप नोट कर लीजिए।
सो इतने सारे टॉपिक थे इसमें, जो पेपर नंबर फर्स्ट था उसमें हमारे पास ये ये टॉपिक आ जाते हैं। एक बार फिर से देख लेते हैं। फर्स्ट देखिए, सेक्शन नंबर ए में हमारे पास क्या है, जनरल इंट्रोडक्शन है। दूसरे में हमारे पास प्रोटोजोन से रिलेटेड है। पहले तो हम उनकी स्टडी करेंगे प्रोटोजोन की, उसके बाद हम कुछ दूसरे टाइप के प्रोटोजोन लेंगे जो पैरासाइटिक टाइप के होंगे, ठीक है। तो ये ये था, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अब इसका ले लीजिए मेटाजोआ तक, और उसके बाद ये वाला हो गया थर्ड पार्ट, थर्ड पोर्शन हमारा पॉरीफेरा वाला हो गया, ठीक है। ये फर्स्ट सेक्शन वाले खत्म हो गए। इसके बाद सेक्शन टू, इसमें यहाँ पर आपने सेक्शन बी करना है, सेक्शन बी, सेक्शन बी, ठीक है। सेक्शन बी में ये ये पार्ट हो गया हमारे पास। सेक्शन बी में हमारे पास पॉरीफेरा वाला पार्ट आ जाता है ना। पॉरीफेरा के अंदर भी दो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ओबिलिया और ऑरिलेरिया। तो ये था हमारे पास zoology first year paper number first का syllabus. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।